हेलो दोस्तों, kitchen king Special dish में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की रेसिपी मैं आपके साथ मैंगो फ्रूटी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और बिल्कुल मार्केट के जैसे ये बनकर के तैयार होगी और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पका हुआ तोतापुरी आम लिया है। इसी के साथ यहाँ पर मैंने एक छोटा सा कच्चा आम लिया है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने मैंगो फ्रूटी बनाने के लिए तोतापुरी आम का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो इसकी जगह कोई भी मीठा आम ले सकते हैं। ये आम थोड़ी सी खट्टी मीठी होती है और इस आम से जब हम फ्रूटी बनाते हैं तो जैसे मार्केट में फ्रूटी मिलती है खट्टी मीठी, बिल्कुल उसी तरीके से हमारी फ्रूटी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पर हम आम को छील करके या फिर इस तरीके से काट करके इसके अंदर के सारे पल्प को निकाल लेंगे और इसे हम घर पे बनाने वाले हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी बनेगी और टेस्टी भी बनेगी और इसे हम अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। जैसे अगर हमें इसे गाढ़ा पीना है तो गाढ़ा रख सकते हैं, पतला बनाना है तो पतला बना सकते हैं और मीठा बनाना है तो मीठा बना सकते हैं, फीका बनाना है तो फीका भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से सारे ही आम के पल्प को हम निकाल लेंगे। देखिए, और मैंने यहाँ पर कच्चे आम को भी छोटे-छोटे काट लिया है। और अब हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे और इस जार में हम ये आम के सारे पल्प को डाल देंगे और इसी के साथ ये जो कच्चा आम जिसे हमने छील करके काट कर रखा है इसे भी डाल देंगे। और अब इसमें हम मिठास के लिए एक कप चीनी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप से थोड़ा सा कम चीनी लिया है। चीनी की मात्रा भी आप अपने हिसाब से इसमें रख सकते हैं। और अब इसमें हम एक कप पानी डालेंगे और इन्हें हम अच्छे से पीस करके इसका एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। तो यहाँ पर आप इसे छान करके ले सकते हैं, लेकिन मैं इसे ऐसे ही इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें हम ये सारे आम के पल्प को डाल देंगे और मिक्सी के जार में हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसे भी इसमें डाल देते हैं। और अब इसे हम गैस पर रख देंगे और गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है और इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से पकाना है। और जैसे जैसे ये पकते जाएगी ये बिल्कुल ट्रांसफरेंट हो जाएगी और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो बस इसे हमें लगातार चलाते रहना है और इसे अच्छे से गाढ़ी होने तक पका लेना है। और ये देखिए, इसे पकते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये धीरे-धीरे ट्रांसफरेंट भी होने लगी है। तो इसे हमें चलाते हुए अच्छे से पका लेना है। और ये देखिए, ये पकते पकते एकदम से गाढ़ी हो गई है और बिल्कुल ट्रांसफरेंट हो गई है और साथ ही एकदम शाइनी भी हो गई है। और आप देख सकते हैं कि आम के जो टुकड़े हैं बचे हुए हैं वो भी दिखने लगी हैं। तो इस तरीके से हमें इसे अच्छे से पका लेना है। तो ये देख सकते हैं आप कि ये बिल्कुल से गाढ़ी हो चुकी है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे गैस से नीचे उतार लेंगे।
और ये देखिए कितने अच्छे से ये बन करके तैयार हुई है। तो इसे पकने में लगभग 10 मिनट का समय लगा है और ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल साइनी से ये बन करके तैयार हुई है। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर पहले हम दो कप पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ज़रूरत लगे तो बाद में इसमें हम पानी और ऐड कर सकते हैं। तो इसे पहले हम अच्छे से मिला लेते हैं। और ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई है और आप देख सकते हैं ये थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है। तो अब इसमें हम आधा कप के करीब पानी और डाल देंगे और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आप इस फ्रूटी को बना करके लंबे समय के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा विनेगर डाल सकते हैं, जिससे कि ये जल्दी से ख़राब नहीं होंगे और इसे आप लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब इसे हम छान लेते हैं, जिससे कि आम के अंदर के जो टुकड़े हैं या फिर रेशे हैं आम के, वो छन करके अलग हो जाएंगे। तो इसे हमें थोड़ा-थोड़ा करके इस तरीके से बारीक वाली छन्नी से छान लेना है, जिससे हमें एकदम स्मूथ सिल्की मैंगो फ्रूटी मिल जाएगी। जैसे मार्केट में मिलती है बिल्कुल उसी तरीके से ये फ्रूटी बन करके तैयार होगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसे अच्छे से छान लेना है और ये मैंने इसे अच्छे से छान लिया है। और आप देख सकते हैं कि इसके थोड़ा बहुत जो गूदे हैं और रेशे हैं वो छन करके अलग हो गए हैं। तो इसे हमें फेंकना नहीं है, इसे हम ब्रेड में लगा करके या फिर रोटी के साथ इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है ये भी। तो इसे हमें फेंकना नहीं है, इसे हम साइड में रख देते हैं। और ये देखिए इस तरीके से ये मैंगो फ्रूटी बन करके तैयार है। तो इस तरीके से आप इसे बना करके स्टोर करके रख सकते हैं। और इस तरीके से आप जब मैंगो फ्रूटी बनाएंगे तो ये भी 10 दिन तक आराम से चलेंगे। तो चलिए अब इसे हम ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देते हैं। और ये देखिए 2 से 3 घंटे मैंने इसे फ्रिज में रखा था और ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये ठंडी हो चुकी है। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए लग रही है ना बिल्कुल मार्केट के जैसे ये फ्रूटी। और जब आप घर पर इस तरीके से मैंगो फ्रूटी बनाएंगे तो आप मार्केट से मैंगो फ्रूटी तो लाना भूल ही जाएंगे। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये मार्केट से भी कहीं गुना ज़्यादा टेस्टी बनती है और हेल्दी भी बनती है, क्योंकि इसे हमने घर में बनाया है। तो इस तरीके से आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी तरीके की और भी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।